हेलो गाइस, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम करेंगे political GK 50 questions. Okay, अगर इसमें से आपके 35 भी सही हैं तो इसका इट्स मीन कि आपकी पॉलिटी बहुत ही अच्छी है, बिकॉज ऑफ इसमें आप हम बहुत ही नीचे लेवल से ऊपर लेवल तक के क्वेश्चन लेके आए हैं। तो आप प्लीज़ इनको बहुत अच्छे से लर्न करिएगा और, और अपनी नोटबुक पे राइट करिएगा ताकि आप मुझे बाद में बता सकें कि आपके कितने क्वेश्चन राइट थे। ओके, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे कौन थे? पर, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? बी एन राव थे, जे वी कृपलानी, वल्लभ भाई पटेल, भीमराव अंबेडकर। आपको बताना है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे। ओके, थिंक इट गाइस, और प्लीज़ अपनी नोटबुक पे नोट करते रहिएगा और प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिएगा। ओके गाइस, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर जी। कौन थे? भीमराव अंबेडकर जी, यानी फोर आंसर सही है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। अब हमें बताना है स्थायी अध्यक्ष कौन थे, अस्थायी नहीं बताना है। ओके, पहले अध्यक्ष बने थे वो कौन थे? थिंक इट गाइस, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, यानी कि तीसरा आंसर सही है इसका। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ था? किस दिन हुआ था पूर्णतः लागू? 26 जनवरी 1950। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम। भारत कब गणतंत्र बना था? अब ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकता है थोड़ा सा। कब बना था गणतंत्र? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 जनवरी 1950 को, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। थिंक इट गाइस, कब बना था भारत गणतंत्र? भी तभी बना था जब हमारा संविधान पूर्ण रूप से लागू हुआ था, यानी कि 26 जनवरी 1950। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? अब हमें बताना अस्थायी, पहले हमने किए थे स्थायी अध्यक्ष, तो आप इससे बहुत ही आसानी से आइडिया लगा सकते हैं क्योंकि हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को पहले ही लगा चुके हैं आंसर में। अभी हम डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को ही लगाएंगे। ओके, बिकॉज ऑफ आपको पता होना चाहिए कि दो ही अध्यक्ष थे जो एक अस्थायी थे दूसरे स्थायी थे। ओके, तो इसका आंसर कौन सा होगा? अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। ओके, क्या होगा इसका answer? Doctor Rajendra Prasad ji. Okay, next question, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी जाती है? नंबर एक, मूल अधिकारों को, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, प्रस्तावना को, मूल कर्तव्यों को। थिंक इट गाइस, इसका आंसर है प्रस्तावना, यानी कि थ्री आंसर सही है इसका। ओके, राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा ने कब स्वीकार किया था? थिंक इट गाइस, कब किया था? 22 जुलाई 1947 में। ओके, 22 जुलाई 1947 में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। भारतीय संविधान के अनुसार भारत है। थिंक इट गाइस, इसका आंसर क्या होगा? प्रभुत्व संपन्न है, लोकतंत्रात्मक है, गणराज्य। ओके, ये फर्स्ट हो गया। सेकंड, प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। थर्ड, प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष समाजवादी गणराज्य। प्रभुत्व संपन्न पथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। यानी कि इससे क्या आंसर होता है? इसका आंसर है फोर, यानी कि प्रभुत्व संपन्न पथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को प्रदत्त मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? जो नागरिकों को अधिकार दिए गए हैं उनके मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? जो कि पहले कितने थे? सेवन, और उनमें से संपत्ति को अधिकार को हटाकर हटाकर अब कितने बचे हैं? छः बचे हैं। ओके, अब संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों में से हटा दिया गया है। ओके, तो क्या आंसर है इसका? सिक्स, यानी टू आंसर सही है इसका। ओके, संसद द्वारा अनुमोदन के बाद किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन एक बार में कितने समय के लिए लागू किया जा सकता है? कितने समय के लिए? छः माह के लिए, यानी इसका तीसरा आंसर सही है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है? आपको बताना है कि संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है।
कितनी? बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई, यानी इसका थर्ड आंसर सही है। दल बदल से संबंधित कानून का उल्लेख किस अनुसूची में मिलता है? आपको बताना है कि दल बदल संबंधित कानून का उल्लेख किस सूची में मिलता है? ये मिलता है दसवीं अनुसूची में। अब दसवीं कहाँ है? ये रहा इसका आंसर थर्ड। ओके, दसवीं अनुसूची में मिलता है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की स्थिति में कितने दिनों के अंदर उसकी संसद से स्वीकृति आवश्यक है? कितने दिनों के अंदर उसकी संसद से स्वीकृति आवश्यक है? अगर राष्ट्रपति शासन लगाना है तो कितने दिनों के अंदर स्वीकृति लेनी पड़ेगी संसद से? थिंक इट गाइस, कितने दिनों के अंदर लेनी पड़ेगी? सिक्सटी, यानी कि लगभग टू मंथ्स। ओके, इसका आंसर सही है टू। ओके, नेक्स्ट देखेंगे हम, आर्टिकल तीन सौ अठाठ संसद को कौन सी शक्ति प्रदान करता है? जो आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट है वो कौन सी शक्ति प्रदान करता है? थिंक इट गाइस, कौन सी? संविधान में संशोधन करने की। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है? थिंक इट गाइस, इसका आंसर क्या होगा? थ्री फिफ्टी सिक्स। ओके, यानी कि टू आंसर इसका सही है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम, निम्न में से कौन सा संवैधानिक निकाय है? योजना आयोग, वित्त आयोग या राष्ट्रीय विकास परिषद? कौन सा संवैधानिक निकाय, सॉरी, कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है, ये बताना है आपको इस क्वेश्चन में। आप जानते हैं कि योजना आयोग की जगह अब नीति आयोग ने ले ली है, है ना। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचास में। ओके, इसका आंसर क्या है? थिंक इट गाइस, क्या होगा इसका आंसर? योजना आयोग, वित्त आयोग या राष्ट्रीय विकास परिषद?
इसका आंसर है फोर्थ, यानी कि जो एक और तीन है ये संवैधानिक निकाय नहीं है, यानी कि वित्त आयोग ही है जो संवैधानिक निकाय, योजना आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद संवैधानिक निकाय नहीं है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। संविधान के प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा अखंडता शब्दों में को किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? नंबर एक चालीसवें, नंबर दो बतालीसवें, नंबर तीन चौतालीसवें, नंबर चार गुंजवें संविधान द्वारा। बताइए कब जोड़ा गया था? मैं आपको एक बात बता दूं, प्रस्तावना में सिर्फ एक ही बार संशोधन हुआ है। ओके, तो आप सोचिए किस में हुआ होगा। हुआ है फोर्टी टू में। ओके, यानी कि इसमें, यानी इसका टू आंसर सही है। छियासीवां संविधान संशोधन संबंधित है। छियासीवां संविधान संशोधन है वो किससे संबंधित है? छियासीवां संविधान संशोधन संबंधित है हमें बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी चाहिए, यानी कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा को मूल अधिकार के रूप में मान्यता से संबंधित है छियासीवां संशोधन। ओके, जो कि है इसका आंसर थ्री। चलिए नेक्स्ट, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस आर्टिकल में है? वित्त आयोग का गठन है जो वो किस आर्टिकल के अंडर आता है? Article 280, article 270, article 380, article 180। किसके अंडर आता है? लास्ट में तो 80 आता है, अब 280 आता है, थ्री एटी है, 180। थिंक इट गाइस, और प्लीज़ अपनी नोटबुक पे नोट कर लीजिए, बाद में मुझे बताइए कि आप कितने सही थे कमेंट करके। और प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिएगा। इसका आंसर क्या है? ए टू एटी। ओके, यानी कि इसका ए आंसर सही है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे हम। राज्यों में राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि क्या है? यानी कई बार राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं ना, तो कितने वर्ष के लिए? थिंक इट गाइस, कितने वर्ष के लिए लगा सकते हैं? लगा सकते हैं तीन वर्ष के लिए। ओके, कितने वर्ष के लिए लगा सकते हैं? ओनली थ्री वर्ष के लिए, यानी कि इसका डी आंसर सही है। ओके, डी आंसर सही है। चलिए नेक्स्ट करेंगे, निम्नलिखित में से कौन राजकीय कर नहीं है? इनमें इन चारों करों में से कौन सा राजकीय कर नहीं है ये बताना आपको। संपदा शुल्क कर, मनोरंजन कर, मद पर आबकारी शुल्क, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। अब बताना इनमें से कौन सा राजकीय कर नहीं है।
इनमें से राजकीय कर कौन सा नहीं है? ए, ए नहीं है। संपदा शुल्क राजकीय कर नहीं है, वो केंद्रीय कर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। संविधान के अनुसार राज्य मंत्रिपरिषद में कितने सदस्य हो सकते हैं? आपको बताना है कि संविधान के अनुसार राज्य मंत्रिपरिषद में कितने सदस्य हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं? यानी कि जो हमारी प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद बनाता है उसमें वो जितने भी सदस्य लोकसभा में जीत कर आते हैं उनमें से कितने लोगों को बिठाता है उसके ऊपर मंत्रिपरिषद में अपनी, कितने लोगों को? सी, विधानसभा के कुल सदस्य संख्या का पंद्रह तक ही। ओके, ये राज्य मंत्रिपरिषद की बात हो रही है, यानी कि राज्य में वो सिस्टम दोनों में सेम है, केंद्र में भी फिफ्टीन परसेंट मंत्रिपरिषद बैठती है और राज्य में भी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। विधानसभा अध्यक्ष के उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? अब आपको बताना है कि विधानसभा अध्यक्ष है जो, उसको उनके पद की शपथ कौन दिलाएगा? यानी लोकसभा अध्यक्ष हों चाहे विधान विधानसभा राज्यों में होगी और लोकसभा सेंटर में है, तो दोनों में कौन दिलाता है? सेंटर में जो दिलाता होगा लोकसभा अध्यक्ष को, राज्य में उसका ऑपोजिट दिलाता होगा। थिंक इट गाइस, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर है राज्यपाल। कौन दिलाता है? राज्यपाल। ओके, तो नेक्स्ट देखिए, परंपरा के अनुरूप राज्यपाल की नियुक्ति करते समय प्राय राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करते हैं, राज्य के मंत्रिमंडल से परामर्श करते हैं, राज्य के मुख्यमंत्री से परामर्श करते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। जब राष्ट्रपति राज्यपाल का नियुक्ति करते हैं राज्यपाल की स्टेट में, तो वो किसकी सलाह से करते हैं? थिंक इट गाइस, किसकी सलाह से करते हैं? राज्य के मुख्यमंत्री की सलाह से, यानी कि इसका सी आंसर सही है। ओके, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है? अब आपको बताना है कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन में कौन-कौन भाग लेता है। आपने हमेशा पढ़ा होगा राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है, अब आपको बताना है उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है। ओके, और गाइस प्लीज़ आपको मेरे क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को subscribe and like and share करिएगा। ओके, चलिए आंसर बताइए, यानी कि नोट करके रखिए और बाद में मुझे कमेंट करके बताइए। ओके, क्या आंसर सही है इसका? ए, यानी कि लोकसभा के सदस्य प्लस राज्यसभा के सदस्य। उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेते हैं? जैसे राष्ट्रपति के चुनाव में सिर्फ निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं ना, मनोनीत नहीं, इनमें सभी भाग लेते हैं। उपराष्ट्रपति में सभी भाग लेते हैं, चाहे वो मनोनीत हो चाहे निर्वाचित हो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। जब राज्यपाल विधानमंडल द्वारा पारित बिल रोकता है तब उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है। वह इसे राष्ट्रपति को भेज देता है। वह बिल को अनिश्चित काल के लिए रोक सकता है। वह बिल में बाद में सहमति दे सकता है। इसका आंसर क्या होगा गाइस? थिंक इट. वह इसे राष्ट्रपति के बाद भेज देता है, वह इसे राष्ट्रपति के बाद भेज देता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। भारत का राष्ट्रपति अपने निषेधाधिकार शक्ति वीटो का प्रयोग कर सकता है। किस प्रकार करता है राष्ट्रपति अपने वीटो शक्ति का प्रयोग? थिंक इट गाइस, किस प्रकार करता है? सत्ताईस का डी, केवल साधारण विधेयकों के लिए ही वीटो शक्ति का प्रयोग होता है। वीटो शक्ति प्रयोग साधारण विधेयक के लिए ओनली। ओके, यदि प्रधानमंत्री राज्यसभा का सदस्य होता है तो उसे क्या करना चाहिए? छः महीने के अंदर लोकसभा के लिए निर्वाचित होना होता है। सरकारी नीतियों की घोषणा केवल राज्यसभा में ही कर सकता है। अविश्वास के लिए मतदान पर विचार के समय मतदान में भाग नहीं ले सकता है। लोकसभा में बजट पर विचार विमर्श में भाग नहीं ले सकता है। आपको इनमें से बहुत ही रेयर वाला बताना है कि वो बिल्कुल नहीं कर सकता, जो वो बताना है आपको। तो उसे अविश्वास के लिए मतदान पर विचार के समय मतदान में भाग लेना नहीं ले सकता है वो। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सी। ओके, तो चलिए नेक्स्ट। भारत में संसदीय समितियों में से निम्न में से कौन सी एक विभागीय व्यय और अनियमितताओं पर निगरानी रखने के लिए रखवाले कुत्ते का कार्य करती है? यानी कि जो सरकार पर नज़र रखती है, ऐसी ढूंढनी है आपको, कौन सी समिति है? कौन सी समिति है ऐसी? ऐसी सिर्फ एक ही समिति है, वो कौन सी है? लोक लेखा समिति, क्योंकि इसका अध्यक्ष जो होता है वो विपक्ष का नेता होता है। ओके, अब देखिए निम्नलिखित का सही काल कालानुक्रमित अनुक्रम बताना है आपको। देखिए बतालीमा संशोधन अधिनियम, ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य का मामला, आंतरिक आपातकालीन स्थिति की घोषणा, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का मामला।
बताना है आपको कौन सी इनमें से पहली हुई थी। ओके, थिंक इट गाइस, कौन सी हुई थी? इसका आंसर है सी, यानी कि ये देखिए इसका आंसर क्या है, सी। एक सेकेंड, इसका आंसर है सी। ओके, इसका आंसर है सी, यानी कि टू नंबर का आएगा पहले। ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य का मामला सबसे पहले आया था। ओके, उसके बाद आया था केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का मामला। ओके, उसके बाद आया था आंतरिक आपातकालीन स्थिति की घोषणा। ओके, उसके बाद आया था बतालीवा संविधान संशोधन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद कब तक संभाल सकता है? कब तक संभाल सकता है? ओके, आप क्वेश्चन तो लगभग सेम ही होते हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं, हर पेपर में पूछे जाते हैं, लेकिन उनका सिर्फ पैटर्न चेंज कर दिया जाता है ताकि बच्चे कंफ्यूज हो सके। ओके, क्वेश्चन तो सेम ही होता है। अब देखिए, आपने इसको इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं कि राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति का चुनाव, उपराष्ट्रपति उनके पद पर बैठता है राष्ट्र जब तक राष्ट्रपति को नियुक्त करना होता है, यानी कितनी अवधि के लिए नियुक्त करना होता है, कितनी अवधि के अंदर नियुक्त करना ही होता है, कौन क्या है इसका आंसर क्या है गाइस? थिंक इट गाइस। इसका आंसर है, एक सेकंड, इसका आंसर है सी, अधिक से अधिक छः माह तक बैठ सकता है वो उसके स्थान पर। ओके, उसके बाद नया राष्ट्रपति आपको बनाना ही पड़ेगा। आर्टिकल तीन सौ उनचास के तहत आपातकाल की उद्घोषणा कब की जा सकती है? कब की जा सकती है आपातकाल की घोषणा, जो कि तीन सौ उनचास के अंदर होती है, वो कब की जा सकती है? इसका आंसर है बी, जब युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह हो गया हो या होने की संभावना हो। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बात अयोग्यता मानी जाएगी? यानी भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए और इसमें कोई कुछ ऐसा है जो आपको नहीं चाहिए, वो बताना है आपको। तो क्या होगा इसका आंसर गाइस? इसका आंसर क्या होगा गाइस? इसका आंसर होगा डी, कोई लाभ के पद ग्रहण किए नहीं होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया को संविधान में संशोधन द्वारा बदला जा सकता है, परंतु इस प्रकार के संशोधन नंबर एक, लोकसभा के दो तिहाई बहुमत से किया जा सकता है, लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों के दो तिहाई बहुमत से किया जा सकता है, राज्यसभा के दो तिहाई बहुमत से किया जा सकता है, लोकसभा तथा राज्यसभा के दो तिहाई बहुमत से तथा उसके आधे से अधिक राज्यों की विधानसभा द्वारा अनुमोदन से किया जा सकता है। आपको बताना है कि राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया के संविधान संशोधन में द्वारा बदला जा सकता है, परंतु किस प्रकार का संशोधन करके? यानी कि राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन लाया जा सकता है, लेकिन किस प्रकार का करना पड़ेगा तभी ला सकते हैं, ये सोचना है आपको गाइस, किस प्रकार का करना पड़ेगा तभी ला सकते हैं। ये है इसका आंसर डी, लोकसभा तथा राज्यसभा के दो तिहाई बहुमत से पास होना चाहिए तथा उसका आधे से अधिक राज्यों की विधानसभा द्वारा अनुमोदन किया जाना चाहिए, तभी राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया को संविधान में संशोधन द्वारा बदला जा सकता है। चलिए अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जा सकती है? थिंक इट गाइस, किसकी की जा सकती है? ये हमारा थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, तो प्लीज़ गाइस जल्दी बताइए। फिफ्टीन और है, सिक्सटीन, क्या आंसर है इसका? संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष, योजना आयोग का उपाध्यक्ष, संघ राज्य क्षेत्र का राज्यपाल, किसकी नियुक्ति कर सकते हैं राष्ट्रपति? इसका आंसर है सी, यानी एक और तीन। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति और संघ राज्य क्षेत्र का राज्यपाल। ओके, यानी कि योजनाओं के उपाध्यक्ष की नियुक्ति कौन करते थे, यानी करते थे ये, बिकॉज अभी नीति आयोग आ गया तो उस टाइम प्रधानमंत्री करते थे। ओके, अब देखिए पंचायती राज के चुनावों में राजनीतिक दलों को खुले तौर से चुनाव चिन्हों के आधार पर भाग लेने देने का सुझाव किस समिति ने दिया है? आपको बताना है कि पंचायती राज के चुनावों में राजनीतिक दलों को खुले तौर पर चुनाव चिन्हों के आधार पर भाग लेने का सुझाव कौन सी कमेटी ने दिया था? अगर गाइज आपने मेरी कमेटी वाली वीडियो नहीं देखी है, उसमें मैंने कमेटीज़ के क्वेश्चन डाले हैं कि किस कमेटी ने कौन सा कार्य किया है या कौन से कार्य के लिए बनाई गई थी, तो गाइज प्लीज़ आप मेरे चैनल पर जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। ओके, कौन सी है गाइज? थिंक इट गाइज, कौन सी है? अशोक मेहता समिति। ओके, बी आंसर सही है। ओके, उन्होंने बोला, अशोक मेहता समिति ने बोला था कि चुनाव चिन्हों के आधार पर राजनीति में राजनीतिक दलों को चुनावों में भाग लेने देना चाहिए। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत समिति का गठन होता है, पंचायत समिति का गठन कौन से स्तर पर होता है? ग्राम स्तर पर होता है, प्रखंड स्तर पर होता है, अनुमंडल स्तर पर होता है या जिला स्तर पर होता है? पंचायत समिति का गठन कौन से स्थान स्तर पर होता है? थिंक इट गाइस, इसका आंसर है, थिंक इट गाइस, इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, प्रखंड स्तर पर होता है। ओके, समिति बनती है जो। अब देखिए आपको आर्टिकल मैच करने हैं, पंचायतों से रिलेटेड आर्टिकल है ये, तो आपको मैच करने हैं। आप बताइए 243 ए में कौन सा आता है? 243 बी, 243 सी, 243 डी। इसका आंसर है सी, यानी कि 243 ए में क्या आएगा? एक सेकेंड, 243 ए में इसका आंसर सी चाहिए, ठीक है, सी। ओके, तो 243 ए में क्या आएगा? 2 आएगा। ग्राम सभा 243 ए में आता है। और 243 बी में क्या आता है? 243 बी में पंचायतों का गठन आता है। ओके, और 243 सी में क्या आता है? 243 सी में आता है पंचायतों की संरचना। ओके, 243 डी में क्या आता है? 243 डी में स्थानों का आरक्षण। ओके, तो ये इसका सही आंसर है। अब नेक्स्ट देखेंगे हम, किस राज्य में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम लागू की गई थी? ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है गाइस, थिंक it guys. Gujarat दिसंबर उन्नीस सौ बासठ में, सेकंड राजस्थान अक्टूबर उन्नीस सौ फिफ्टी नाइन में, सी महाराष्ट्र जनवरी 1964 में, डी तमिलनाडु मार्च 1970 में। बताइए, थिंक इट गाइस, क्या आंसर है इसका? इसका आंसर है बी राजस्थान अक्टूबर 1959, 2 अक्टूबर 1959। यहाँ पे आप लिख सकते हैं, एक सेकेंड, 2 अक्टूबर 1959। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे हम, भारत की आज़ादी के बाद किन रियासतों का विलय भारत में हुआ था? आपको बताना है कि भारत की आज़ादी के बाद किन रियासतों का विलय भारत में हुआ था। ओके, जूनागढ़, हैदराबाद या Jammu Kashmir? Think it guys, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा डी, यानी तीनों मिल गई, मिलाई गई थी बाद में, जूनागढ़ और जम्मू कश्मीर और हैदराबाद। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में राज्यों के पुनर्गठन के बाद राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या क्रमशः हो गई थी। कितनी संख्या बन हो गई थी जो बनाया गया था? भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन करने के लिए आयोग बनाया गया था 1953 में। ओके, जिसके अध्यक्ष थे फैज़ल अली। ओके, तो उस टाइम पे आपको बताना है कि जब वो उन्नीस सौ छप्पन में उसकी रिपोर्ट तैयार करी गई, उसमें राज्य सम्मिलित हो गए, तो उसमें कितने राज्य थे और कितने संघ राज्य थे, ये आपको बताना है। तो कितने राज्य थे उस टाइम?
कितने थे? चौदह राज्यों और पांच संघ प्रदेश, यानी डी आंसर सही है इसका। ओके, चलिए नेक्स्ट, निम्न में से किसने दल बदल करने वाले विधायकों एवं सांसदों को प्रत्याहन की मांग की? कौन व्यक्ति था वो जिसने बोला कि दल बदल करने वाले विधायकों और सांसदों से संबंधित एक कानून लाना चाहिए, यानी किसने इसकी पहली बार मांग उठाई थी, आपको ये बताना है। ओके, इसका आंसर है बी, जयप्रकाश नारायण जी ने। ओके, किसने उठाई थी? जयप्रकाश नारायण जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन आम चुनावों के बाद भारत में मिली जुली सरकार के युग का आरंभ हुआ था? भारत में मिली जुली सरकार बनने लगी थी। पहले सिर्फ एक ही पार्टी सरकार बनाती थी, लेकिन अभी मिली जुली सरकारें बनने लगी थी। कौन सा आम चुनाव था वो? कौन सा आम चुनाव था गाइस वो? वो था चतुर्थ आम चुनाव, यानी कि ए आंसर सही है इसका। फोर्थ नंबर के चुनाव लड़े गए, तब से यहाँ इंडिया में मिली जुली सरकारें बनने लगी हैं। ओके, जिला स्तर पर जिले का मुख्य चुनाव अधिकारी कौन होता है? अब आपको बताना है कि जिला स्तर पर कौन होता है। गाइस जल्दी बताइए, बस five question left. Think it guys, कौन सा होता है? स्वयं जिलाधिकारी, निर्वाचन आयोग द्वारा नामित नामांकित व्यक्ति, राज्य का मुख्य न्यायाधीश, मुख्य चुनाव अधिकारी, जिला परिषद द्वारा नामित व्यक्ति। आपको बताना है इसका आंसर कौन सा सही है। इसका आंसर है ए, स्वयं जिला अधिकारी होता है वो जिला स्तर पर जिले के मुख्य चुनाव चुनाव अधिकारी होता है स्वयं जिलाधिकारी। ओके, अब नेक्स्ट, भारत के सर्वप्रथम किस आम चुनाव में मत पत्र और अमिट स्याही का प्रयोग किया गया था? यानी कब से कौन से चुनावों में अम मत पत्र आ गए थे और अमिट स्याही आ गई थी, कौन से चुनावों में आ गई थी गाइस? थिंक इट गाइस. इसका आंसर है पहले आम चुनाव में, तीसरे आम चुनाव में, चौथे आम चुनाव में, दूसरे आम चुनाव में। किस में आई गई थी? तीसरे आम चुनाव में, यानी कि बी आंसर सही है इसका। ईवीएम का प्रयोग भारतीय चुनावों में कब से शुरू हुआ है? कब से ईवीएम से इंडिया में चुनाव करवाए जाना शुरू किए गए हैं? तो थिंक इट गाइस, कब से हुआ ईवीएम का प्रयोग शुरू? बताइए गाइस, ईवीएम का प्रयोग कब से शुरू हुआ?
इसका आंसर है सी, यानी कि उन्नीस सौ अट्ठानवे से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में चुनावी सुधारों के साथ संबंधित नहीं है? यहाँ में कौन सी ऐसी समिति है जो चुनाव सुधारों से संबंधित नहीं है? दिनेश गोस्वामी समिति, इंद्रजीत गुप्ता समिति, जी वी के राव समिति, तारकुंडे समिति। कौन सी ऐसी समिति है जो चुनाव सुधारों से रिलेटेड नहीं है? थिंक इट गाइस, कौन सी है? थिंक इट गाइस, कौन सी है? अच्छा, ये क्वेश्चन कौन सी है? सी, जीवी के राव समिति। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, जो कि है 48 नंबर का। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है? आपको बताना है इनमें से चार दलों में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है। Communist party of India, Rashtrawadi Congress party, Samajwadi party, communist मार्क्सवादी पार्टी, कौन सा नहीं है? इसका आंसर है सी, समाजवादी पार्टी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। इसका आंसर बताना है आपको, सुमेलित करना है इसको। ओके, तो इसका आंसर क्या है? Think it guys, think it guys, इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी, यानी कि बीजेपी का गठन कब हुआ था? बीजेपी का गठन हुआ था 1980 में। और नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार द्वारा मंडल आयोग की स्वीकृति कब की गई थी? 1990 में। भारतीय राज्य में प्रथम साम्यवाद सरकार का गठन कब हुआ था? साम्यवाद सरकार का गठन कब हुआ था ये बताइए गाइस। इसका आंसर है उन्नीस सौ सतुंजा में। ओके, बतालीवें संविधान संशोधन कब लागू हुआ था? 1976 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है गाइस। राजनीतिक दलों का पंजीयन डैश के प्रावधानों के अनुसार होता है। राजनीतिक दलों का पंजीकरण कौन करता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको वर्डिंग को इतना टफ बना दिया जाता है ताकि आप पेपर में कंफ्यूज हो जाएं। थिंक इट गाइस। ऑब्वियसली जो चुनाव करवाएगा वही पंजीकरण भी करेगा उसका, तो कौन करेगा? चुनाव आयोग। कौन करेगा? चुनाव आयोग। ओके, तो गाइज आज के क्वेश्चन इतने थे, तो प्लीज़ मुझे आप बताइएगा कि आपके कितने सही थे, तो कमेंट करके बताइएगा आपको क्वेश्चन कैसे लगे, और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। ओके, और शेयर भी करिएगा। Thank you very much guys, please comment करके बताइएगा मुझे। ओके।